हाय फ्रेंड, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निर्धारित एक बहुत अच्छे केस की, जो गिरफ्तारी से संबंधित है, जिसका नाम है D.K. Basu Versus पश्चिम बंगाल राज्य। उन्नीस सौ सत्तानवे में माननीय न्यायालय द्वारा यह निर्धारित किया गया, जिसका मूल क्रक्स यह था कि इसमें गिरफ्तारी और हिरासत, अरेस्ट और कस्टडी के मामले में दिशा निर्देश जारी किए गए, जिनका पालन किया जाना आवश्यक बताया गया माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा, यानी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। आइए फैक्ट पर नजर डालते हैं। D.K. Basu ने पुलिस हिरासत के मौतों के बा-, बारे में कुछ खबरों पर अपना ध्यानाकर्षण प्रस्तुत करते हुए भारतीय सर्वोच्च न्यायालय को एक पत्र लिखा, संबोधित किया। अदालत ने सभी राज्य सरकारों को नोटिस जारी करते हुए आदेश जारी किया कि एक नोटिस कानून आयोग को भी जारी किया, जिसमें दो माह की अवधि के भीतर उचित सुझाव देने का अनुरोध किया, जिसमें माननीय न्यायालय ने अपना निर्णय दिया या दिशा निर्देश दिए। माननीय उच्चतम न्यायालय ने कहा कि अनुच्छेद 21 जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार सुनिश्चित करता है, उसे मानवीय गरिमा के साथ रहने के अधिकार को शामिल करने के लिए अभिनिर्धारित किया गया है। इस प्रकार इसमें राज्य या उसके पदाधिकारियों द्वारा यातना और हमले के खिलाफ गारंटी भी शामिल है। अदालत ने गिरफ्तारी और निरोध के सभी मामलों में संवैधानिक और वैधानिक सुरक्षा उपायों के अलावा 11 दिशा निर्देशों की एक सूची जारी की, जिसको हम कुछ देखेंगे। जितने भी पुलिसकर्मी होंगे उनको एक सटीक, दृश्यमान और स्पष्ट पहचान धारण करनी होगी, जो विजुअल हो कि आदमी समझ सके कि ये पुलिस है। कम से कम एक गवाह द्वारा देखा गया गिरफ्तारी का ज्ञापन तैयार करना होगा। गिरफ्तार व्यक्ति को अधिकार होगा कि उसके किसी मित्र या रिश्तेदार या अन्य परिचित व्यक्ति को जितना जल्दी संभव हो सूचित किया जाए। बंदी को हिरासत में लेने के समय, हिरासत में लेने के स्थान और कैद में रखने के स्थान की सूचना देनी होगी। गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को उसके अधिकारों से अवगत कराना होगा। केस डायरी अगले मित्र के नाम का भी खुलासा करेगी। गिरफ्तार व्यक्ति को उसकी गिरफ्तारी के समय जांच करनी होगी और बड़ी और मामूली चोटों, यदि उसके शरीर पर कोई मौजूद है तो उसे भी दर्ज करना होगा। बंदी को हिरासत में रहने के दौरान आवश्यकता होने पर प्रत्येक 48 घंटे में एक प्रशिक्षित चिकित्सक द्वारा एक चिकित्सकीय परीक्षा से गुजरना होगा। ये सभी दस्तावेजों की प्रतियां पंजीकरण के लिए मजिस्ट्रेट को भेजनी होंगी। गिरफ्तार व्यक्ति को पूछताछ के दौरान अपने वकील से मिलने की अनुमति होगी। एक पुलिस नियंत्रण कक्ष प्रदान करना होगा। धन्यवाद।